नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर फिर से स्वागत है। दोस्तों, देख रहे हैं आप कितनी सुंदर मिठाई लग रही है। ये है दोस्तों Paneer Roll. काजू रोल भी हमने बना लिए, बादाम रोल भी हमने बना लिए। आज हम बनाएंगे Paneer Roll. दोस्तों, बनाना बहुत आसान है और बहुत कम खर्चे पर आपके घर में महंगी मिठाई बन जाएगी। तो चलिए बनाते हैं आज की mithai Paneer Roll. Paneer Roll बनाने के लिए डेफिनेट सी बात है, हमें पनीर चाहिए होगा। पनीर दोस्तों हमने 50 ग्राम लिया है। 50 ग्राम पनीर से ही हम ये मिठाई बनाएंगे आज। मैंने पनीर लिया है 50 ग्राम और इसे ग्रेट कर लेते हैं अच्छे से, कद्दूकस कर लें अच्छे से इसको कद्दूकस करके, या फिर हाथ से ही आप इसको मसल सकते हैं। ये मैंने कद्दूकस कर लिया है और कद्दूकस करने के बाद भी मैं इसे हाथ से मसलूंगी क्योंकि मैंने इसका मुलायम सा डो तैयार करना है। इस तरीके से आप हथेली से ऐसे मल सकते हैं, जैसे कि मैं इसको महीन सा बना दूंगी। बिल्कुल महीन सा हमने इसका डो तैयार करना है। आप भी ऐसे ही करिए जैसे मैं कर रही हूँ। अगर दोस्तों आपने ये मिठाई ज़्यादा मात्रा में बनानी है तो उसी हिसाब से आप थोड़ा-थोड़ा ज़्यादा मटेरियल लेते जाएं। तो इस तरीके से मैं पनीर को मैश कर रही हूँ। इस तरीके से ये बिल्कुल महीन सा बन जाना चाहिए, क्योंकि जितना ये महीन बनेगा, सॉफ्ट बनेगा, उतनी ही हमारी मिठाई बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो इस तरीके से आपने पनीर को कर लेना है मैश। उंगलियों से दबा दबा कर इसको करने में बहुत ही मजा आता है। आप एक बार करके देखना इसको। दोस्तों, हमने पनीर के मलाई लड्डू भी बना रखे हैं, आप वीडियो को जाकर देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा उस वीडियो का। तो इस तरीके से आप दोस्तों मसल लें पनीर को, बहुत ही सॉफ्ट सा आपने डो तैयार कर लेना है। ये देखिए दोस्तों, मेरा ये सॉफ्ट सा डो तैयार हो गया है और इसे रख देते हैं अब साइड, क्योंकि अगला प्रोसेस शुरू करते हैं। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप पर। हमने लिया है एक मिक्सी का जार। मिक्सी के जार में सबसे पहले हम डालेंगे, ये है दोस्तों कोकोनट पाउडर। अगर आपके पास कोकोनट पाउडर नहीं है तो जो वो नारियल के सूखे हुए गोले होते हैं उसका जो ऊपर से छिलका होता है वो उतार के चाकू से उसको ग्रेट करके उसका बुरादा भी आप ले सकते हैं, अगर आपके पास नारियल का बुरादा ना हो। दोस्तों इस तरीके से मैंने नारियल का बुरादा लिया है एक कप। आप घर का कोई भी कप कटोरी सेट कर लें, उसी से आज हम ये सारा मटेरियल डालेंगे। तो मैंने डाल लिया है नारियल का बुरादा। अब मैं यहाँ डालूंगी दोस्तों 10 काजू। ये मैंने 10 काजू लिए हैं। ये दोस्तों बहुत ही हेल्दी मिठाई बनेगी क्योंकि हम इसमें हेल्दी हेल्दी चीजें डालने वाले हैं। ये देखिए मैंने काजू डाल दिए हैं। अब मैं 10 ही बादाम लूंगी। बादाम हमारी बॉडी के लिए बहुत ही हेल्पफुल है, दिमाग तेज करने में काफी हेल्प करते हैं बादाम, और बॉडी की इम्यूनिटी भी बढ़ जाती है इनको खाने के बाद। अब दोस्तों बादाम तो मैंने डाल लिए हैं। अब इसमें डालेंगे हम 10 पिस्ता। मैंने ये तीनों चीज़ें 10-10 ली हैं। आप क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं अगर आपने ये ज़्यादा मात्रा में बनानी है। 10 मैंने पिस्ता लिया है और एक चम्मच या आधा चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे। अगर आपको इलायची का फ्लेवर पसंद नहीं है तो इलायची का जो पाउडर मैंने डाला है आप ना डालें। अब इसमें जाएगा दोस्तों थोड़ा सा चुटकी भर food colour, yellow food colour मैंने लिया है। मिठाई ज़्यादा टेस्टी बने, देखने में ज़्यादा सुंदर लगे, तो इसलिए मैं यहाँ पर फूड कलर ले रही हूँ। तो इस तरीके से आपने इसको पाउडर सा बना लेना है। सारी चीज़ों का आपने पाउडर, फाइन सा पाउडर बनाना है मिक्सी में। तो इस तरीके से मैंने पाउडर तो बना लिया है। अब दोस्तों इसको भी हम छान कर लेंगे, क्योंकि एक आध पीस रह ही जाता है पीछे से, तो हम इसको छान के लेंगे। छान के ये हमारा फाइन सा पाउडर हमें मिल जाएगा। सारी जगह से आप उतार ले ढक्कन वगैरह से, ताकि हमारा कुछ भी मटेरियल वेस्ट ना हो। तो इस तरीके से आपने ये छान लेना है। छलनी से छान सकते हैं और चम्मच इसमें चला चला के अच्छे से ये छन जाएगा। बाकी जो इसमें बचेगा मटेरियल उसे आप या तो दोबारा ग्राइंड कर लें अगर ज़्यादा बचता है। अगर थोड़ा बचता है तो उसे किसी सब्जी में प्रयोग कर सकते हैं, आप सब्जी की ग्रेवी बनाने में यूज़ कर सकते हैं। इसको वेस्ट बिल्कुल भी ना जाने दें। या तो दोबारा इसको ग्राइंड कर लें या फिर आप इसको सब्जी में डाल सकते हैं, पूरा यूज़ करें इसका। तो ये देखिए दोस्तों, मेरा फाइन सा पाउडर बनकर रेडी हो चुका है। इसको हम मिक्स कर लेते हैं पाउडर को अच्छे से, ताकि सारी चीज़ें आपस में मिल जाए। अब चलते हैं दोस्तों गैस पर। गैस पर रख देना है आपने एक पैन, इसमें डाल लेते हैं थोड़ा सा पानी। और अब एक कप जो मैंने कप लिया था नारियल के बुरादे में, उतना ही कप आपने दूध लेना है। आप घर का कोई भी सेट कर सकते हैं बर्तन, उसी हिसाब से आप सारा सामान लीजिए। तो मैंने दूध डाल लिया है, इसको अच्छे से आपने गर्म कर लेना है। और इसी में से दोस्तों आप थोड़ा सा दूध निकाल सकते हैं एक कटोरी में, और उसमें थोड़ा सा केसर भिगो कर रख सकते हैं, क्योंकि दोस्तों हम इसमें केसर भी डालेंगे। केसर से दोस्तों बहुत ही बढ़िया मिठाई बनेगी आपकी। इसमें से थोड़ा दूध रख सकते हैं या पहले ही कटोरी में दूध डालकर गर्म दूध उसमें केसर डाल सकते हैं, ताकि हमारा अच्छे से कलर उसमें आ जाए। जितनी देर आपका केसर रहेगा दूध में उतना ही अच्छा सा कलर निकल के आएगा केसर का। तो इस तरीके से मैंने दूध रख लिया है, एक कप ही लिया है। अब इसमें डालेंगे दोस्तों हम थोड़ा सा गर्म होने देते हैं इसको, और इसमें डालेंगे हम चीनी। मीठा करने के लिए हम चीनी डालेंगे। वही कप जो हमने दूध में लिया था, नारियल के बुरादे में लिया था, वही कप हम लेंगे, लेकिन वो आधा कप लेंगे हम चीनी का। मतलब जितना दूध लिया है उससे आधी हम चीनी लेंगे। आप चाहें तो मीठे को कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। चीनी को हम इसमें मेल्ट होने देते हैं अच्छे से। तो ये लीजिए दोस्तों, मेरी चीनी मेल्ट हो चुकी है अच्छे से। अब आपने अगला स्टेप करना है।
अब डालेंगे इसमें दोस्तों एक चम्मच देसी घी। जो देसी घी हम डाल रहे हैं इससे एक तो आपकी जो रोल है वो गाढ़े बनेंगे, अच्छे से बनेंगे और उनमें चमक भी आएगी, तो इसलिए हम घी डाल रहे हैं। घी का डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो डालें नहीं तो ना डालें। तो इस तरीके से हमने घी भी इसमें मेल्ट कर लिया है। अब हम डालेंगे केसर वाला इसमें दूध। मैंने ये दूध पहले ही अलग से रखा हुआ था केसर डालकर, तो इस तरीके से आपने सारा केसर वाला दूध इसमें डाल लेना है दूध में। दोस्तों जो केसर होता है ना, हमारी बॉडी के लिए बहुत ही बढ़िया है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्हें केसर के बेनिफिट का पता ही नहीं। जितना ये महंगा होता है उतना ही हमारी बॉडी के लिए बहुत ही बढ़िया होता है और हमारी आंखों के लिए तो बहुत ही अच्छा है। आंखों की रोशनी बढ़ाने के लिए आप बच्चों को केसर वाला दूध जरूर दें बनाकर। उसकी भी वीडियो हमारे चैनल पर है, आप जाकर देख सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आपने केसर डाल लेना है इसमें। अब हम डालेंगे दोस्तों इसमें जो हमने मैश किया हुआ था पनीर, वो डाल लेते हैं। मैंने डाल लिया है और इसको अच्छे से मिक्स करना है। इसमें इसमें लम्स वगैरह कुछ भी नहीं रहना चाहिए। आप चाहे तो मैशर की सहायता से इसे मैश कर सकते हैं या फिर जैसे ही ये गर्म होता जाएगा आप ये सारा अच्छे से मिक्स हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर आप गैस बंद कर सकते हैं। गैस बंद करके आप पनीर मिला सकते हैं इसमें, अगर आपको ज़्यादा देर लगने वाली है इसको मैश करने में। तो इस तरीके से दोस्तों मेरा पनीर भी मैश हो चुका है। बाकी जो थोड़ा बहुत है ये भी मैश होता जाएगा जैसे जैसे हम बनाते जाएंगे इसको। तो आगे हम इसमें डालेंगे दोस्तों ये है मिल्क पाउडर। आप मिल्क पाउडर कोई भी कंपनी का ले सकते हैं। तो मिल्क पाउडर मैंने लिया है, डेयरी वाइटनर मिल्क पाउडर मैंने लिया है एक कप। जितना मैंने दूध लिया था बस मैं एक ही कप से मेजरमेंट कर रही हूँ, वही कप मैंने दूध लिया है। मिल्क पाउडर इसे थोड़ा थोड़ा करके हम डालेंगे। गैस अभी बंद रखें क्योंकि इसमें डलियाँ वगैरह पड़ने का डर रहता है, तो थोड़ा थोड़ा करके डालें और इसे मिक्स करते जाएं। इससे लम्स वगैरह कुछ भी नहीं पड़ेंगे थोड़ा थोड़ा करके अगर आप डालेंगे। दोस्तों इसको मिलाते जाएं अच्छे से। मिक्स करने के बाद अब इसमें डालेंगे जो हमने बादाम, काजू और कोकोनट बुरादे का जो पाउडर बनाया था ना, वो डाल लेते हैं। ये भी आपने थोड़ा थोड़ा करके डाल लेना है, उसे मिक्स करते जाएं या एक साथ भी आप मिक्स करेंगे तब भी ये लम्स वगैरह इसमें नहीं पड़ेंगे। तो आपने बड़ी सावधानी से इसे मिक्स करना है, लम्स नहीं रहने चाहिए इसमें, इस बात का आप ध्यान रखें। दोस्तों जैसे जैसे आप इसे पकाओगे ना तो ये थोड़ा सा गाढ़ा होता जाएगा इस तरीके से। और याद रखें दोस्तों इसको आपने लो टू मीडियम फ्लेम पर ही पकाना है, क्योंकि अगर आप ज़्यादा इसके नीचे फ्लेम कर देंगे तो इसका जलने का डर रहेगा और एकदम से ये परफेक्ट मिठाई नहीं बनेगी। तो इस तरीके से दोस्तों आपने इसको मिक्स करते जाना है। और देखिए दोस्तों गाढ़ा सा हो रहा है मेरा ये पेस्ट। अब इसमें डालेंगे दोस्तों एक और चम्मच देसी घी। आप चाहे तो डालें या फिर बिल्कुल भी घी ना डालें, बिना घी के भी ये आपके रोल बहुत ही अच्छे बनेंगे। बस घी डालने से क्या होगा, आपके ये मुलायम बनेंगे और शाइनिंग आएगी इसमें। और अगर देसी घी हम किसी भी मिठाई में डाल लेते हैं तो उसका टेस्ट तो थोड़ा बढ़ता ही है। तो इस तरीके से आपने सारी चीज़ें मिक्स करनी है, अच्छे से इसको पकाते जाएं लो टू मीडियम फ्लेम पर ही, ज़्यादा फ्लेम बिल्कुल भी ना करें पूरी रेसिपी में। शुरू में आप थोड़ी हाई रख सकते हैं फ्लेम, जब हम दूध को उबाल रहे हैं, चीनी को मेल्ट कर रहे हैं, उसके बाद से आप फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखें। तो इस तरीके से मेरा ये फाइन सा डो बनकर तैयार हो गया है। ये मिठाई दोस्तों आपकी 10 मिनट के अंदर अंदर बन जाएगी, ज़्यादा टाइम भी आपको नहीं लगेगा इसको बनाने में। तो ये लीजिए दोस्तों, मेरा ये फाइन सा डो बनकर तैयार है। इस तरीके से इसकी पहचान क्या है कि हमारे रोल सही से बनेंगे। देखिए जैसे मैं इसको चला रही हूँ, ये नीचे नहीं चिपक रहा, बड़े ही अच्छी तरीके से ये इकट्ठा होता जा रहा है। इस तरीके से आपने इसको इकट्ठा सा कर लेना है। तो ये लीजिए दोस्तों, मेरा फाइन सा डो बनकर इसका तैयार है। अब ये रोल बनाने के लिए परफेक्ट है। तो अब गैस कर देते हैं बंद और इसको पैन में फैला देते हैं, या फिर अलग आप प्लेट वगैरह में भी इसे निकाल सकते हैं ताकि जल्दी से ये ठंडा हो जाए। बस हमें इतना ठंडा करना है ताकि इस पे हाथ से लग जाए, ज़्यादा भी ठंडा आपने नहीं करना है, इतना ठंडा करना है ताकि हमारे हाथ इसे छू सके। पाँच मिनट के अंदर अंदर ये ठंडा हो जाएगा। अब आपने क्या करना है, हाथ पर लगाना है घी और या तो इसे हाथ पर रोल कर लें इस तरीके से, थोड़ा थोड़ा पोर्शन लेके शेप सी बना के, और या फिर हम दूसरा तरीका आपको बताएंगे। ये देखिए दोस्तों, मैंने हाथ पर ये रोल बना लिया है। छोटे बनाए बड़े बनाए आपकी मर्जी है, जैसे शेप में आप दे इसको। या फिर मैं आपको दूसरा तरीका बताती हूँ। आपने इस तरह से डो लेना है और उसे फैला देना है, इस तरह से रोल कर लें और कटर से हम बराबर बराबर भागों में भी इसको काट सकते हैं इस तरीके से, और फिर इसको शेप दे लें अच्छे से, जैसे रोल होते हैं उस तरीके से आप कर लें। तो ये लीजिए दोस्तों, इसी तरीके से मैंने सारे रोल बना लिए हैं। एक एक बना सकते हैं या फिर इसको फैलाकर इस तरीके से काट कर अपने रोल बना लें। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको एक बात बताना चाहूंगी, अगर आपका डो पतला हो जाए तो आप क्या करें, यानी टाइम से पहले आपने गैस से उतार दिया है तो क्या करें, या तो इसे गैस पर दोबारा रख के थोड़ा सा पका लें, तब आपका ये टाइट हो जाएगा। दूसरा तरीका, या फिर आप इसमें थोड़ा सा नारियल का बुरादा डाल सकते हैं, उससे भी आपका ये थोड़ा सा टाइट हो जाएगा, रोल बनाने में आपको हेल्प हो जाएगी। तो इस तरीके से दोस्तों देखिए मेरे सारे रोल बनकर तैयार हैं। हाथ से आपने इसकी शेप ठीक कर लेनी है इस तरीके से। अब इसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा इसको सजा देते हैं। चांदी का वर्क ले लेंगे, सिल्वर वर्क, और इसको लगाते हैं अपने रोल पर। और ये लीजिए दोस्तों मेरे रोल तैयार हैं। इस पर लगाते हुए थोड़ी सी दिक्कत आती है रोल पे, क्योंकि बर्फी पे तो एकदम सेट हो जाता है ये, रोल पे थोड़ा सा टाइम लगता है, लगाकर इसको सेट कर लें अच्छे से। तो ये लीजिए दोस्तों मेरे सारे रोल तैयार हैं। आप चाहे तो सिल्वर वर्क ना लगाएं, अगर लगाएं तो असली वाला लगाएं। तो इस तरीके से दोस्तों मेरी बर्फी बनकर तैयार है। तैयार है हमारे रोल। कोई भी मेहमान आपके घर आ जाए तो आप बाजार से लाने की बजाय आप घर में ही इस रोल को तैयार कर सकते हैं। और अगर इस तरीके से आप रोल बनाएंगे ना तो आपको सभी पूछेंगे, जो भी खाएगा वही आपसे पूछेगा कि आपने कैसे बनाए हैं या किससे सीखे हैं। तो दोस्तों आप भी इस तरीके से घर में मिठाई बना सकते हैं, दिवाली पे बना सकते हैं, किसी त्योहार पे बना सकते हैं या घर में बनाकर रख सकते हैं, मेहमानों को दे सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी और कब आप इसे बना रहे हैं रेसिपी को, आप मेरे साथ शेयर जरूर करें। तो दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों मिलते हैं ऐसी ऐसी रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।